जय शनिदेव मित्रों, मैं Sachin Sharma आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं और शनिदेव से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी लोगों को अपना आशीर्वाद प्रदान करें और आप सभी लोगों की मनोकामना पूर्ण करें। मैं अपने सभी सब्सक्राइबर्स का धन्यवाद करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोगों का सपोर्ट मुझे ऐसे ही मिलता रहेगा। हम इस वीडियो में सिर्फ सिंह लगन के जातकों के लिए वर्ष 2024 कैसा रहेगा सिर्फ उस पर चर्चा करेंगे। इस वर्ष हम इस वीडियो में नक्षत्रों के प्रभावों को भी सम्मिलित करेंगे, जिसमें ग्रहों के गोचर के साथ वो ग्रह किस नक्षत्र में प्रवेश करेगा और जातक को क्या फल वो दे सकता है, इस विषय पर भी हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे, जिसके कारण ये वीडियो YouTube पर मिलने वाली सभी वीडियो से भिन्न होने वाला है। वर्ष 2024 का सबसे महत्वपूर्ण गोचर गुरु का गोचर होगा, जो 1 मई 2024 को वृषभ राशि में होगा, जो आप लोगों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण रहेगा। गुरु वर्ष 2024 में आपकी कुंडली के दशम भाव में अर्थात कर्म भाव में गोचर करेंगे, जिसके कारण इसका महत्व आप लोगों के लिए बहुत अधिक बढ़ जाता है। और इस वीडियो में हम विस्तार पूर्वक इस गोचर पर भी चर्चा करेंगे। इस वीडियो में हम चंद्र के प्रभाव पर चर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि चंद्र के प्रभाव पर हम अपने मासिक राशिफल में चर्चा करते हैं। आप हमारा मासिक राशिफल अवश्य देखें। इस वीडियो में हम इस विषय पर भी चर्चा करेंगे कि वो कौन सा समय होगा वर्ष 2024 में जो आपके विवाह संबंधित सकारात्मक समय रह सकता है। इस वीडियो के अलग अलग सेक्शन में हम चर्चा करेंगे आपके कैरियर और बिजनेस संबंधित ये वर्ष क्या लेकर आया है, आपके स्वास्थ्य संबंधित ये वर्ष कैसा रहेगा, शिक्षा संबंधित ये वर्ष कैसा रहेगा, आपके रोमांस और प्रेम जीवन संबंधित ये वर्ष कैसा रहेगा, आपके विवाह संबंधित ये वर्ष कैसा रहेगा, आपके वित्त संबंधित ये वर्ष क्या लेकर आया है। और अंत में हम चर्चा करेंगे उन बहुत ही महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें वर्ष 2024 में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सर्वप्रथम चर्चा करते हैं आपके कैरियर संबंधित ये वर्ष कैसा रहेगा। सर्वप्रथम चर्चा करते हैं सूर्य के गोचर की। देखिए, सूर्य आप लोगों की कुंडली में लग्नेश हैं, जिसके कारण सूर्य का गोचर आप लोगों के जीवन में बहुत अधिक महत्व रखता है, बहुत महत्वपूर्ण रहता है। सूर्य के कुछ गोचर जो वर्ष 2024 में आपके लिए अत्यंत शुभ रह सकते हैं। देखिए, 13 अप्रैल से 13 जून तक का समय सूर्य का गोचर कुंडली के नवम भाव से अर्थात भाग्य भाव से दशम भाव में भी प्रवेश करेगा और 13 अगस्त से 14 सितंबर तक का समय सूर्य का गोचर सिंह राशि में आपकी कुंडली के लग्न भाव में होगा। सूर्य के ये गोचर आपके लिए अत्यंत शुभ रह सकते हैं। सूर्य हमारी आत्मा, जीवन शक्ति और प्रतिष्ठा को दर्शाता है। इसे आत्मा कारक भी कहा जाता है। इसका हमारी आत्मा के साथ संबंध होता है। हम जीवन में कितना मान सम्मान हासिल करते हैं, अर्जित करते हैं, ये सूर्य की स्थिति कुंडली में हमें बताती है। इस समय सूर्य आपकी कुंडली में शुभ स्थान पर होंगे, जिसके कारण आप में कठिनाइयों से लड़ने की क्षमता बढ़ेगी और आप किसी भी प्रकार की चुनौती का सामना करने में सक्षम रहेंगे, जिसके कारण आपको किसी प्रकार का शुभ फल आपके कैरियर संबंधित मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी।
सूर्य के ये गोचर आपकी नौकरी में, आपके बिजनेस में किसी प्रकार का अवसर आपको प्रदान करेंगे। आपके सोशल सर्कल में वृद्धि होगी और आपको समाज में मान सम्मान प्राप्त होगा। इस समय आपके मित्रों के साथ भी किसी प्रकार के बिजनेस में आपको सफलता मिल सकती है। इस समय आप में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होगा और आप अपने जीवन में सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ेंगे। इस समय ये आपके स्वास्थ्य संबंधित भी सकारात्मक फल देगा और अपने स्वास्थ्य संबंधित सेक्शन में हम इस पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। इस समय यदि आप सरकारी नौकरी में हैं तो उसमें भी आपको किसी प्रकार का कोई ऐसा अवसर मिल सकता है जिसके बारे में आप पिछले कुछ समय से विचार कर रहे थे। परंतु 14 मार्च से 13 अप्रैल और 14 जुलाई से 13 अगस्त तक का समय उतना सकारात्मक समय नहीं है, क्योंकि इस समय आपकी कुंडली के लग्न भाव का स्वामी आपकी कुंडली में पीड़ित अवस्था में रहेगा, अर्थात आपकी कुंडली के लग्न भाव का स्वामी अष्टम भाव और बारहवें भाव से गोचर करेगा, जिसके कारण आपके कामकाज को लेकर किसी प्रकार का तनाव बढ़ सकता है। इस समय आपके मस्तिष्क में किसी भी प्रकार का तनाव बढ़ने की संभावना रहेगी। किसी भी प्रकार के लड़ाई झगड़े से इस समय स्वयं को दूर रखें, अन्यथा आपको किसी कानूनी समस्या में फंसा सकता है। जो जातक सरकारी नौकरी में है उन्हें भी इस समय अत्यधिक सावधान रहना होगा। किसी प्रकार का मानसिक तनाव बढ़ सकता है, आपकी छवि धूमिल होने की संभावना बन सकती है। अब चर्चा करते हैं शुक्र के गोचर की। शुक्र जो आपकी कुंडली में कर्म भाव अर्थात दशम भाव के स्वामी हैं, जिसके कारण शुक्र का गोचर शुभ है या अशुभ, इसका आपके कैरियर संबंधित प्रभाव भी उसके अनुसार देखने को मिल सकता है। शुक्र के कुछ गोचर जो इस वर्ष आपको शुभ फल दे सकते हैं, देखिए 19 मई से 11 जून और 18 सितंबर से 11 अक्टूबर का समय शुक्र का गोचर अपनी ही राशि में होगा, जिसके कारण ये समय आपके कैरियर संबंधित कुछ सकारात्मक फल दे सकता है। आपकी नौकरी में किसी प्रकार का कोई शुभ समाचार आपको मिल सकता है। आपके बिजनेस में कुछ नए अवसर मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। 31 मार्च से 23 अप्रैल का समय भी आपको किसी प्रकार का अकस्मात लाभ आपके फैमिली बिजनेस संबंधित दे सकता है, जिसके कारण आपको अपने फैमिली बिजनेस में एक स्थिरता देखने को मिलेगी। आप कुछ नया बिजनेस भी इस समय प्रारंभ कर सकते हैं। इस समय जो जातक किसी प्रकार के ऑनलाइन कार्य में है उन्हें भी इस समय किसी प्रकार के शुभ फल देखने को मिल सकते हैं। आपका ऑनलाइन कार्य में विकास होगा। इस समय आपको विदेश संबंधित भी किसी कार्य में सफलता मिल सकती है। 7 जुलाई से 30 जुलाई का समय थोड़ा मानसिक तनाव बढ़ सकता है, थोड़ा सावधान रहें। इस समय आपकी मेहनत अनुसार जो लाभ मिलना चाहिए उसमें थोड़ा विलंब हो सकता है, क्योंकि इस समय शुक्र जो आपकी कुंडली के दशम भाव के स्वामी है, कुंडली के बारहवें भाव में गोचर करेंगे। शुक्र इस समय पीड़ित अवस्था में कुंडली के बारहवें भाव में होगा, जिसके कारण आप में अशांति बढ़ सकती है, मन में किसी भी बात को लेकर तनाव बढ़ेगा। ये समय आप किसी प्रकार का कोई गलत निर्णय अपने कामकाज के प्रति भी ले सकते हैं, थोड़ा सावधान रहें। अब चर्चा करते हैं मंगल के गोचर की। देखिए, मंगल जो सिंह राशि में कुंडली के भाग्य भाव अर्थात कुंडली के नवम भाव के स्वामी हैं, जिसके कारण मंगल गोचर भी आप लोगों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। मंगल जो हमारी ऊर्जा को दर्शाता है, जीवन के किसी भी प्रतिस्पर्धा में सहायक होता है। जो जातक स्पोर्ट्स में अपना नाम कमाते हैं उनकी कुंडली में मंगल का स्थान और गोचर बहुत महत्व रखता है। मंगल किसी भी व्यक्ति को स्पोर्ट्स और आर्म्ड फोर्सेस में बहुत उच्च स्थान पर लेकर जा सकता है। जो लोग बॉडी बिल्डिंग में भी अपना नाम कमाते हैं उनकी कुंडली में भी मंगल का स्थान और गोचर बहुत महत्व रखता है। मंगल का गोचर 5 फरवरी से 14 मार्च तक मकर राशि में कुंडली के छठे भाव में होगा, जिसके कारण मंगल की दृष्टि कुंडली के 12वें भाव पर होगी। ये समय आपको किसी प्रकार के कंपटीशन में, प्रतिस्पर्धा में आगे लेकर जाएगा। आपको विदेश संबंधित कार्य में सफलता मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। इस समय आप किसी प्रकार के लड़ाई झगड़े में ना पड़ें, अन्यथा मानसिक तनाव बढ़ेगा। मंगल का गोचर 1 जून से 11 जुलाई को मेष राशि में कुंडली के भाग्य भाव में होगा, जहां से मंगल की दृष्टि कुंडली के तीसरे भाव और चौथे भाव पर होगी, जिसके कारण ये समय आप में सकारात्मक ऊर्जा भरेगा। आपके भाग्य संबंधित तनाव दूर होगा, आपके रुके हुए कार्य पुनः प्रारंभ होंगे, आपके सीनियर्स का, आपके पिता का समर्थन मिलने की संभावना बनेगी, आपके छोटे भाई बहन के साथ कार्य में सफलता मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। इस समय आपकी यात्राएं बहुत अधिक बढ़ सकती हैं। मंगल के इस गोचर का आपकी फैमिली संबंधित क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर हम अपने आगे के सेक्शन में चर्चा करेंगे। 13 अप्रैल से 1 जून का समय मंगल का गोचर कुंडली के अष्टम भाव में होगा। ये समय आपको किसी प्रकार की मन में चिंता बढ़ा सकता है, जिसके कारण आपके कैरियर पर इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। इस समय आपके मस्तिष्क में हलचल बढ़ सकती है, थोड़ा संयम रखें। इस समय आपके भाग्य संबंधित परेशानियां बढ़ सकती हैं, आपके फैमिली बिजनेस में तनाव देखने को मिल सकता है। मंगल का अष्टम भाव में होना आपके स्वास्थ्य पर और आपकी फैमिली लाइफ पर क्या प्रभाव डालेगा, इस पर हम अपने स्वास्थ्य संबंधित सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। अब चर्चा करते हैं राहु की। देखिए, वर्ष 2024 में राहु आपकी कुंडली के अष्टम भाव में होगा, जहां से राहु की दृष्टि कुंडली के 12वें भाव पर, दूसरे भाव और चौथे भाव पर होगी, जैसा आप इन एरो की मदद से देख पा रहे हैं। इस समय आपके मस्तिष्क में थोड़ी हलचल पैदा हो सकती है, आपको आपके घर से दूर लेकर जा सकता है ये समय। किसी प्रकार के शोध के कार्य में रुचि आपकी बहुत अधिक बढ़ सकती है। जो जातक एस्ट्रोलॉजी, रिसर्च, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट जैसे कार्य में है, उनको ये बहुत ऊंचे पद पर लेकर जा सकता है। आपके लिए अत्यंत सकारात्मक फल भी ये दे सकता है। राहु का अष्टम भाव में होना ये आपको आपके जन्म स्थान से दूर लेकर जा सकता है। इस समय आपकी नौकरी में ट्रांसफर हो सकती है, आपको आपके बिजनेस संबंधित विदेश यात्रा भी करनी पड़ सकती है। कुंडली के चौथे भाव पर दृष्टि होने के कारण ये आपको प्रॉपर्टी संबंधित किसी प्रकार का अकस्मात लाभ भी दिलवा सकता है। किसी प्रकार की प्रॉपर्टी संबंधित तनाव भी ये बढ़ा सकता है। जीवन में उतार चढ़ाव दिखा सकता है। दूसरे भाव पर दृष्टि होने के कारण ये आपके वित्त में भी उथल पुथल कर सकता है। इस समय केतु कुंडली के दूसरे भाव में होने के कारण आपके वित्त को लेकर किसी प्रकार का तनाव भी बनने की संभावना रह सकती है। इस विषय पर हम डिटेल में अपने वित्त संबंधित सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। इसका आपके स्वास्थ्य पर और आपके वित्त पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर हम अपने आगे के सेक्शन में चर्चा करेंगे। अब चर्चा करते हैं शनि की। देखिए, शनि वर्ष 2024 में अपनी ही राशि कुंभ राशि में आपकी कुंडली के सप्तम भाव में होगा। कुंडली के सप्तम भाव से शनिदेव की दृष्टि कुंडली के लग्न भाव पर और कुंडली के चौथे भाव पर भी होगी, जैसा आप इन एरो की मदद से देख पा रहे हैं। ये समय शश पंच महापुरुष योग कुंडली के सप्तम भाव में बना हुआ है और शनि कुंडली के सप्तम भाव में दिग्बली होते हैं, इस बात का भी आप ध्यान रखिए। आपके बिजनेस संबंधित, आपके कार्य संबंधित ये समय आप लोगों के लिए वरदान सिद्ध हो सकता है। इस समय आपका वर्कलोड बहुत अधिक बढ़ेगा। यदि आप पार्टनरशिप बिजनेस में हैं तो उसमें अत्यधिक स्थिरता देखने को मिलेगी। आपका मानसिक तनाव आपके लाभ को लेकर दूर होगा। ये वो समय रहेगा जब शनिदेव आपको आपकी मेहनत के फल देंगे। आप जितनी अधिक मेहनत करेंगे, शनिदेव द्वारा उतने सकारात्मक फल आपको आने वाले समय में देखने को मिलेंगे। शनि की दृष्टि कुंडली के लग्न भाव पर होने के कारण ये आपको एक स्थिरता आपके कैरियर में देगा। आपकी सोचने की क्षमता में विकास होगा। आप में अपने जीवन को लेकर एक सकारात्मक सोच बनेगी। इस समय आप अपने जीवन साथी के साथ भी किसी प्रकार का कोई बिजनेस कर सकते हैं, जिसके शुभ फल आपको मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी। अब चर्चा करते हैं गुरु के गोचर की। देखिए, गुरु का गोचर वर्ष 2024 का सबसे महत्वपूर्ण गोचर रहेगा। वर्ष 2024 में गुरु आपकी कुंडली के कर्म भाव में गोचर करेंगे, जहां से गुरु की दृष्टि कुंडली के दूसरे भाव पर, चौथे भाव पर और छठे भाव पर होगी, जैसा आप इन एरो की मदद से देख पा रहे हैं। गुरु का कर्म भाव में होना आपके कैरियर संबंधित एक स्थिरता लेकर आएगा। शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि में कुंडली के सप्तम भाव में और गुरु दशम भाव में होना, ये आपको अत्यंत शुभ फल आपके कैरियर संबंधित, आपके बिजनेस संबंधित दे सकता है। दशम भाव में बैठा गुरु आपकी अस्थिरता आपके कैरियर संबंधित दूर करेगा। आपका मन यदि पिछले कुछ समय से भटक रहा था तो उसमें शांति आपको मिलेगी। आपके जन्म स्थान के पास ही आपको नौकरी मिल सकती है। यदि आप पिछले कुछ समय में ये सोच रहे थे कि आपको आपके जन्म स्थान पर ही नौकरी मिल जाए तो उसमें सफलता भी मिल सकती है। ये समय जो जातक अपने जन्म स्थान पर अथवा उसके आसपास ही किसी प्रकार का कोई अवसर ढूंढ रहे थे तो उसमें सफलता मिलेगी। किसी प्रकार का तनाव यदि आपके कार्यस्थान पर बना हुआ था वो दूर होगा। जो जातक प्रॉपर्टी से संबंधित कोई कार्य करते हैं अथवा आप अपने घर बनवाना चाहते हैं तो उसमें गुरु आपका साथ देंगे। गुरु का आशीर्वाद आपके साथ रहेगा। गुरु द्वारा अत्यंत शुभ फल मिलेंगे। गुरु की दृष्टि कुंडली के दूसरे भाव पर होने के कारण इसका आपके वित्त पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर हम अपने आगे के सेक्शन में चर्चा करेंगे। अब चर्चा करते हैं आपके शिक्षा संबंधित ये वर्ष क्या लेकर आया है। शिक्षा संबंधित यदि हम बात करें तो विद्यार्थियों के लिए वर्ष 2024 सकारात्मक समय रहेगा। आपको किसी भी प्रकार के नए विषय को समझने में किसी प्रकार की कठिनाई नहीं होगी, जिसके कारण आपको आप किसी भी प्रकार के कंपटीशन में सफलता मिलेगी। जो विद्यार्थी सरकारी नौकरी अथवा किसी प्रकार के कंपटीशन में हैं अथवा उसके लिए तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी अप्रैल के बाद का समय अत्यंत सकारात्मक फल आपको देगा। 23 अगस्त से 29 अक्टूबर तक का समय आपका मन थोड़ा भटका सकता है। इस समय आपके मस्तिष्क में किसी प्रकार की अस्थिरता बढ़ सकती है। इस समय आपको फोकस करने में, कंसंट्रेट करने में थोड़ी समस्या आ सकती है। ये कठिनाई आपके घर में किसी स्थिति को लेकर बन सकती है अथवा आपके स्वास्थ्य को लेकर भी हो सकती है। अब आइए चर्चा करते हैं आपके स्वास्थ्य संबंधित वर्ष 2024 कैसा रहेगा। वर्ष 2024 में राहु आपकी कुंडली के अष्टम भाव में होंगे, जिसके कारण आपको अपने स्वास्थ्य को लेकर थोड़ा सचेत रहना होगा। 14 मार्च से 10 जून तक का समय आपको बहुत अधिक सावधान रहना होगा। इस समय मंगल और सूर्य का गोचर आपकी कुंडली के अष्टम भाव में होगा, जिसके कारण राहु के साथ इनकी युति बनेगी। इस समय आप किसी भी प्रकार की कोई छोटी से छोटी बीमारी को नज़रअंदाज ना करें, अन्यथा आपको बहुत अधिक परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। ये समय किसी प्रकार की कोई ऐसी बीमारी आपको दे सकता है जिसका प्रभाव आपके कैरियर पर भी पड़ सकता है, जैसे स्लिप डिस्क होना, इस प्रकार की संभावना बन सकती है। इस समय जो जातक जिम जाते हैं बहुत अधिक सावधान आपको रहना होगा। इस समय यदि आप किसी प्रकार के कोई वाहन चलाते हैं तो थोड़ा सतर्क रहें। जो महिलाएं गर्भवती होंगी उनके लिए यह समय तनाव बहुत अधिक बढ़ा सकता है। इस समय आप किसी भी प्रकार का कोई ऐसा कार्य ना करें जिससे आपके स्वास्थ्य पर उसका नकारात्मक प्रभाव पड़े। इस समय ऐसे जातकों को अत्यधिक सावधान रहना होगा जो जातक पेट के निचले हिस्से से संबंधित किसी प्रकार की समस्या से पीड़ित हैं। जो महिलाएं हैं उन्हें उनके गर्भाशय संबंधित समस्या बढ़ सकती है। जिन जातकों को जल्दी जल्दी बुखार, खांसी, जुकाम आदि होता है उनके लिए वर्ष 2024 थोड़ी कठिनाइयों वाला समय हो सकता है। इस विषय पर हम और डिटेल में अपने मासिक राशिफल में चर्चा करेंगे, जिसमें हम चंद्र के गोचर पर भी विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे, जिसका स्वास्थ्य पर अधिक प्रभाव होता है। अब आइए आगे बढ़ते हैं, अब चर्चा करते हैं आपके प्रेम जीवन संबंधित ये वर्ष क्या लेकर आया है। 30 अप्रैल तक का समय आपके प्रेम जीवन संबंधित सकारात्मक समय रहेगा। आपके प्रेम जीवन में किसी भी प्रकार के तनाव दूर होंगे। आपके जीवन में एक नई उमंग आएगी। आपके प्रेम जीवन को इस समय एक नई दिशा मिलेगी। पिछले कुछ समय से जो राहु और शनि द्वारा एक तनाव आपके प्रेम जीवन में बन गया था वो दूर होगा। जो जातक सिंगल है उनके लिए 18 जनवरी से 12 फरवरी तक का समय सकारात्मक समय रहेगा। इस समय आपके प्रेम जीवन का प्रारंभ हो सकता है। 19 मई से 11 जून तक का समय आपको आपके कार्यस्थान पर ही किसी से प्रेम हो सकता है, जिससे आपके प्रेम जीवन का प्रारंभ होगा। कोई ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आ सकता है जो आपको और आपके कैरियर को भी प्राथमिकता देगा। मई और जून का समय आपके प्रेम जीवन में तनाव की स्थिति बन सकती है। इस समय आपके आपसी मतभेद बहुत अधिक बढ़ सकते हैं। इस समय आपको अपने साथी की बात को भी थोड़ा समझना होगा, उसके साथ घटने वाली घटना को समझकर ही अपना पक्ष रखें, अन्यथा आप अपने घमंड के कारण भी इस समय अपने रिश्तों में दरार डाल सकते हैं। अब चर्चा करते हैं आपके फैमिली संबंधित ये वर्ष क्या लेकर आया है। सर्वप्रथम चर्चा करते हैं आपके वैवाहिक जीवन संबंधित किस समय आपको थोड़ा सावधान रहना पड़ सकता है और किस समय आपको सकारात्मक फल मिल सकते हैं। 14 मई से 13 जुलाई और 26 अगस्त से 19 अक्टूबर का समय आपके वैवाहिक जीवन संबंधित सकारात्मक समय नहीं है। इस समय सूर्य और मंगल कुंडली के सप्तम भाव से गोचर करेंगे। 20 अक्टूबर से 31 दिसंबर तक का समय मंगल का गोचर कुंडली के 12वें भाव से होगा, जिसके कारण ये समय आपके वैवाहिक जीवन संबंधित तनाव बढ़ा सकता है। इस समय छोटी-छोटी बात को लेकर आपके बीच तनाव बढ़ता दिखाई देगा, जिसके कारण आपकी प्रवृत्ति छोटी-छोटी बात को लेकर क्रोधित होने की बन सकती है। ये समय आप में दूसरों की बात को सुनने की प्रवृत्ति को समाप्त कर सकता है, कम कर सकता है और आपकी सहन शक्ति समाप्त हो सकती है, जिसका सीधा प्रभाव आपके वैवाहिक जीवन पर पड़ेगा। ये समय आपको संयम रखना होगा, अन्यथा ये आपका मानसिक तनाव बढ़ा सकता है। वर्ष का बाकी समय आपके वैवाहिक जीवन संबंधित सकारात्मक समय रहेगा। आपके वैवाहिक जीवन में बन रहे तनाव दूर होंगे। ये वर्ष आपके बच्चों के साथ संबंधों में स्थिरता आएगी। 14 मार्च से 13 अप्रैल और 14 जुलाई से 13 अगस्त का समय आपके पिता के साथ किसी बात को लेकर तनाव बहुत अधिक बढ़ सकता है। इस समय आपके पिता के स्वास्थ्य को लेकर भी घर में चिंता बन सकती है। 30 अप्रैल के बाद का समय आपकी माता के साथ संबंधों में सुधार होगा। यदि किसी बात को लेकर घर में तनाव बना हुआ था वो दूर होगा। अब चर्चा करते हैं आपकी वित्त संबंधित वर्ष 2024 कैसा रहेगा। राहु इस वर्ष अष्टम भाव में होंगे और केतु कुंडली के दूसरे भाव में होंगे, जिसके कारण ये वर्ष आपके वित्त संबंधित थोड़ा उतार चढ़ाव दिखा सकता है। परंतु गुरु का गोचर जो कुंडली के दशम भाव में 1 मई से होगा, उसके कारण आपके वित्त संबंधित तनाव दूर होंगे और राहु के नकारात्मक प्रभावों को भी आपकी कुंडली से ये दूर करेगा। अप्रैल के बाद का समय आपके वित्त संबंधित सकारात्मक समय रहेगा। इस समय आपके वित्त को लेकर तनाव दूर होंगे। ये समय आपके लिए अपार खुशियां लेकर आ सकता है। आपको धन संचय करने में जो कठिनाई पिछले कुछ महीनों से, वर्षों से आई हुई थी, तो वो यहाँ पर धीरे-धीरे दूर होती दिखाई देंगी। आपके वित्त संबंधित समय खुशहाल रहेगा, परंतु वर्ष का कुछ ऐसा समय भी रहेगा जिसमें आपको अपने खर्चे बढ़ते दिखाई देंगे और फालतू खर्चों से स्वयं को दूर रखना होगा।
कुछ समय आपको थोड़ा सावधान रहना होगा। इस समय आपको अपने व्यर्थ के खर्चों पर नियंत्रण करना होगा। मार्च और जुलाई का महीना आपको किसी प्रकार का तनाव आपके वित्त संबंधित बढ़ा सकता है। इस समय आपके खर्चे आपके स्वास्थ्य को लेकर अथवा किसी प्रकार के ऐसे स्थान पर हो सकते हैं जिसकी कल्पना आपने ना की हो। इस समय आपके स्वास्थ्य को लेकर भी किसी प्रकार का खर्चा तुरंत बढ़ता दिखाई देगा। यदि हम पूरे वर्ष 2024 की बात करें तो ये वर्ष आपके लिए थोड़े उतार चढ़ाव दिखा सकता है। आपको इस वर्ष अपने खर्चों को थोड़ा प्लान करना होगा जिससे आपके वित्त संबंधित तनाव कम हो। अब चर्चा करते हैं कि इस वर्ष कौन से रंग के वस्त्र आपको लाभ दे सकते हैं और किस रंग के वस्त्र आपको नहीं धारण करने हैं। इस वर्ष आप हरे रंग के वस्त्रों को ना धारण करें। आप इस वर्ष पीले और गहरे नीले रंग के वस्त्र धारण कर सकते हैं, ये आपके लिए शुभ रह सकते हैं। आपको प्रत्येक माह किस रंग के वस्त्र धारण करने से लाभ मिलेगा, इस पर हम अपने मासिक राशिफल में चर्चा करेंगे। अब चर्चा करते हैं उन महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें वर्ष 2024 में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। राहु आपकी कुंडली के अष्टम भाव में है, जिसके कारण इस वर्ष आप राहु के उपाय करते रहें। आपको रोज सूर्यास्त के बाद राहु के बीज मंत्र जो है ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम सहरावे नमः का जाप 108 बार करना है और सूर्यास्त के बाद कुत्तों को रोटी अवश्य खिलानी है। आप सोते समय अपने सिरहाने के पास सेंधा नमक एक कांच की कटोरी में रखें और उसे 21 दिन के बाद बदलें। उस नमक को आपको घर से दूर लेकर जाकर फेंकना है, इस बात का आपने विशेष ध्यान रखना होगा। आप 5 नारियल का दान प्रत्येक अमावस्या को करें और उसे बहते जल में प्रवाहित भी आप कर सकते हैं। आपको प्रत्येक माह क्या उपाय करने हैं उसके लिए आप हमारा मासिक राशिफल अवश्य पढ़ें और देखें। तो ये था सिंह लगन के जातकों के लिए वर्ष 2024 कैसा रहेगा। हमारे मासिक राशिफल में इन सभी विषयों पर और गहनता से चर्चा करेंगे और चंद्र के गोचर को भी समझेंगे। तब तक शनिदेव आप सभी लोगों पर अपना आशीर्वाद बनाकर रखें। धन्यवाद।